देश का ये छोटा सा शहर खूबसूरती में नहीं किसी जनत से कम, सुद्रज्रलेंट भी फीका पढ़ जाए। यहां आपको रियायती दामों में होटेल मिल जाएगा, यहां एक दिन के लिए 800 रुपय में भी होटेल मिल जाता है, हाँ पीक सीजन में यही हुटलरूम आपको 800 से लेकर 1500 तक में मिलेंगे, खाने पीने के लिहाद से कसौल काफी सस्ता है, कसौली दाने को मजबूर कर ये ये कारण बस्ते में रहने के लिए होटेल ढूंड सकते हैं 6. कसाली में कई मशूरा और खूबसूरत कैफे भी हैं कैसे पहुँचे दिल्ली से मनाली डाने वाली बसों से भी कसाल जाया जा सकता है इसके आलावा आप्रेल मार्क के जरिये भी यहां जा सकते हैं दिल्ली से कालका के लिए दिन भर में पांच गाडियां है हिमालियन क्वीन, कालका शतादी, पस्चिम एक्सप्रेस और हाबडा दिल्ली कालका मेल से आप कालका तक पहुँच सकते हैं उसके आगे कालका से शिमला लाइन पर आप धर्मपूर स्टेशन तक ट्रेन से जा सकते हैं चाहे कालका शिमला पैसे इंजर ले या कालका शिमला एक्सप्रेस या अने गाडियां पहाडियों की खूबसूरती का नजारा करते हुए आप लगभग देड़ गंटे में 33 किलोमीटर आगे दर्मपूर पहुँच जाएंगे वहाँ से हिमाचल रोड वेज की बस या टैक्सी लेकर कसावली तक की 12 किलोमीटर की दूरी तेकर डेस्टिनेशन प्वाइंट पर पहुँच सकते हैं हवाई यात्राकर भी आप कसावली पहुँच सकते हैं कसावली का नजदी की हवाई अड़ा चंडी गड़ में है जो कसावली से 65 किलोमीटर है दिल्ली से चंडी गड़ के लिए दिन भर में अनेक उड़ाने हैं इंडियन एरलाइन्स, किंग फिशर, जेट एयर, जेट लाइट की उड़ाने प्रति दिन हैं घूमने के लिए बेस्ट टाइम आप नवंबर से जून के बीच यहां घूम सकते हैं मानसून के दिनों में यहां जाने से परहेस्ट करें देखने के लिए मशूर जगे गिलबर ट्रेल, संसेट प्वाइन्ट, दमॉल, मंकी प्वाइन्ट, क्रिश्ना भवन मंदेर, क्राइस्ट चर्च, गार्डन ओफ चार्मी नार, सन्राइज प्वाइन्ट